जय श्री राधे दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। रोजाना राशिफल से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Kp ki Vani को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपके जीवन में सेहत, रोजगार, कारोबार, परिवार, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध को लेकर कोई भी परेशानी है तो हमें मैसेज के जरिए जरूर बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। अगर आपको आपकी शादी के बारे में जानना है कि आपकी शादी कब होगी तो आप अपना जन्मदिन बताएं, आपकी जरूर मदद की जाएगी। प्लीज अधूरी जानकारी ना दे, इससे आपको समय पर जानकारी नहीं मिल पाएगी। इसके अलावा अगर आप लव मैरिज को लेकर भविष्यवाणी पाना चाहते हैं तो अपना और अपने जीवन साथी का जन्मदिन कमेंट बॉक्स में दें, हम आपको जल्द से जल्द पूरी जानकारी देंगे। अगर रिप्लाई करने में देरी होती है तो आप निराश बिल्कुल ना हो, क्योंकि आपको जवाब जरूर दिया जाएगा। दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा कि अब आप हमसे शादी की कुंडली भी बनवा सकते हैं। इसमें आपको आपकी शादी कब होगी, कहाँ होगी, कैसे होगी, किससे होगी, किस नाम से होगी, जीवन साथी का रंग, रूप, स्वरूप, स्वभाव कैसा होगा, उनका कैरियर कैसा होगा, आपका कैरियर कैसा होगा। अगर आप किसी से लव मैरिज करना चाहती हैं या चाहते हैं तो लव मैरिज हो सकती है कि नहीं, इन तमाम तरह की जानकारी आपको कुंडली बनाकर दी जाएगी। इसके लिए आप eight five two one eight three five six seven zero पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर एक बार और दोहरा देता हूं, eight five two one eight three five six seven zero. अगर जल्दबाजी में नंबर निकल गया है तो आप डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में जाकर वहां नंबर नोट कर सकते हैं। यह सेवा सशुल्क है। दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा कि अब जिन जातकों की शादी तय हो चुकी है वे अपनी कुंडली मिलान अवश्य करा लें। शास्त्रों में निहित है भकुर दोष, नारी दोष या मांगलिक प्रभाव के चलते शादी नहीं करनी चाहिए। ऐसे में आप अपने नजदीक के किसी प्रकांड पंडित अथवा ज्योतिष से जरूर सलाह लें अगर भकुर दोष या नारी दोष लग रहा हो तो। अन्यथा आप Kp ki Vani से भी कुंडली मिलान करवा सकते हैं। इसके लिए हम लोग मामूली शुल्क लेते हैं और आपको पूर्ण जानकारी देंगे। जैसा कि शास्त्रों में निहित है कि भकुर दोष और नारी दोष लगने पर शादी नहीं करनी चाहिए, तो आप कुंडली मिलान अवश्य करा लें ताकि आपके वैवाहिक जीवन का आपको पता हो जाए कि कैसा जीवन रहने वाला है। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि भगवान श्री हरि विष्णु कार्तिक माह में शुक्ल पक्ष की एकादशी यानी देव उठान एकादशी के दिन निद्रा अवस्था से जागृत होते हैं। इस दिन से शुभ कार्य शुरू होते हैं। इस दिन तुलसी विवाह भी संपन्न होता है। ऐसे में माता पिता के साथ लड़के और लड़कियों की दृष्टि देव उठान एकादशी पर रहती है, यानी कि सावन से लेकर और कार्तिक महीने के देव उठान एकादशी तक कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है। इस दिन से ही पूरे ब्रह्मांड में सहनाई गूंजने लगती है। हालांकि देव उठान एकादशी से पहले वर और वधु पक्ष सभी तैयारी कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनकी शादी की बातचीत देवउठान के दिन ही से ही शुरू होती है। हालांकि देव उठान एकादशी से पहले वर और वधु पक्ष सभी तैयारी कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनकी शादी की बातचीत देव उठान के दिन से ही शुरू होती है। इसके बाद एक महीने तक लगातार विवाह मुहूर्त होता है। इसके बाद खरमास के चलते एक महीने तक शादी नहीं होती है। तो खरमास का महीना जो है वो जनवरी में खत्म होता है और तब फिर शादी की सहनाई बजती है। ऐसे में सभी के मन में शादी के लड्डू फूट रहे हैं कि आपकी शादी साल 2022 में होगी कि नहीं। तो आज मैं आपको उन राशियों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनकी शादी जनवरी 2022 में होने वाली है, होगी। तो आइए जानते हैं उन राशियों के बारे में। लड़कियों की शादी के कारक गुरु माने जाते हैं और लड़कों की शादी के कारक शुक्र माने जाते हैं। तो शुक्र और गुरु का मजबूत होना बहुत जरूरी है। लड़कियों के लिए गुरु का मजबूत होना और लड़कों के लिए शुक्र का मजबूत होना। इसके लिए आप यानी कि लड़कियां गुरुवार का व्रत करें और लड़के शुक्रवार का व्रत करें। अगर पंचम भाव में और सप्तम भाव में गुरु की दृष्टि हो, गुरु उपस्थित हो, अथवा गुरु और राहु की दृष्टि हो या गुरु और राहु अवस्थित हो, तो ऐसे में लड़के और लड़कियों की शादी के योग बनने लगते हैं। हालांकि गुरु और शनि की युति शादी में देरी कराती है। शनि और केतु के रहने पर अगर केवल और शनि और केतु सप्तम भाव में है या पंचम भाव को देख रहा है, एकादश भाव को देख रहा है, तो शादी में बहुत विघ्न होती है। शनि के चलते शादी तीस साल के बाद होती है और केतु के चलते भी शादी तीस साल के बाद होती है। शनि के चलते अगर शादी नहीं होती है तो इसके जिम्मेवार घर वाले, जान पहचान के लोग, मध्यस्थ लोग होते हैं, जबकि केतु के रहने पर गुप्त शत्रु के चलते शादी में विघ्न या बाधा आती है। तो इस आधार पर मैं आज आपको बता रहा हूं कि किन किन जातकों के गुरु मजबूत होने वाले हैं या गुरु मजबूत है और किन लड़के के राहु मजबूत हैं जिससे उनकी शादी हो सकती है। मेष राशि के जातकों के शादी के योग बाईसवें वर्ष से बनने लगते हैं। तो मेष राशि के जातकों के गुरु और राहु दोनों ही मजबूत हैं इस वर्ष और इसके चलते इनकी शादी के योग जनवरी महीने में प्रबल है। जिन जातकों की शादी नहीं हो रही है वो शिव जी की विशेष पूजा करें। इसके लिए सोमवार और शनिवार को जल में काले तिल मिलाकर सफेद फूल डालकर अर्घ दें। इससे शादी में आ रही बाधा दूर हो जाती है। बात करें किस नाम से शादी हो सकती है तो एम आर पी नाम से होने की संभावना रहती है। हालांकि कुंभ, कर्क और धनु राशि से अगर आप विवाह करते हैं तो यह आपके लिए शुभ रहने वाला है। अगली राशि वृषभ है। तो वृषभ राशि के जातकों की शादी के योग तेईसवें वर्ष से बनते हैं। गुरु के मजबूत रहने से यह योग बन रहा है लड़कियों के लिए, जबकि लड़कों के लिए राहु का मजबूत होना अथवा राहु की दृष्टि होना शादी के योग बना रहा है। ऐसा हो सकता है कि शुक्र के मजबूत रहने से भी शादी के योग बन रहे हैं। तो शादी का महीना भी जनवरी महीना ही है। वृषभ राशि के जातकों के लिए अगर शीघ्र शादी करना चाहते हैं तो मंगलवार को हनुमान जी को लाल फूल चढ़ाए। इनके आराध्य देव हनुमान जी हैं तो हनुमान जी की विशेष पूजा अर्चना करें। मंगलवार को हनुमान जी का व्रत रख सकते हैं या रख सकती हैं। लाल फूल चढ़ाए, लाल चीजों का सेवन इस दिन ना करें। मंदिर में जाकर प्रसाद चढ़ाकर प्रसाद को गरीबों में प्रदान वितरण कर दें। इस प्रसाद को बिल्कुल ही ना खाएं। इसके अलावा दिन भर व्रत करें और रात्रि काल में पूजा अर्चना के बाद, आरती के बाद आप बिना लहसुन प्याज का दैनिक भोजन कर सकते हैं। किस नाम से शादी हो सकती है? तो टी एच पी नाम से होने की संभावना अधिक है। हालांकि अगर मकर राशि से आप शादी करते हैं तो यह आपके लिए बेहतर होगा। तुला राशि, तो तुला राशि के जातकों की शादी के योग बीसवें वर्ष से बनते हैं। इनके शादी का महीना जनवरी होता है। गुरुवार के दिन लड़कियों को गाय को चारा खिलाना चाहिए, गरीबों में भोजन बांटना चाहिए, ब्राह्मणों को दान देना चाहिए। इसके अलावा गुरुवार और रविवार को छोड़कर हर दिन पीपल के वृक्ष में जल का अर्घ दें। लड़के शुक्रवार का व्रत करें और शिव जी की विशेष पूजा करें। आने वाले समय में या अभी से ही सोमवार आप व्रत रख सकते हैं लड़के, या शुक्रवार को, इन दोनों में किसी एक दिन आप व्रत रख सकते हैं। इससे शादी के योग बनने लगते हैं। तुला राशि के जातकों के लव मैरिज की संभावना अधिक रहती है। ग म त यानी कि जी एम टी नाम की लड़की अथवा लड़के से आपकी शादी हो सकती है। हालांकि एम यानी कि सिंह राशि से अगर आपका विवाह होता है तो यह आपके लिए सोने पे सुहागा जैसा है। अगली राशि मकर राशि है, तो इनके आराध्य देव जो है भगवान विष्णु है और इनके जो है राशि स्वामी गुरु है। गुरु का मजबूत होना या गुरु के स्वामी के रहने के चलते लड़कियों के शादी के योग किसमें वर्ष से बनते हैं? लड़कों के चौबीसवें वर्ष से बनते हैं। तो मकर राशि के जातकों की शादी के योग जनवरी दो हजार इक्कीस बाईस में है। जनवरी महीने में शादी के प्रबल योग हैं। चंद्रमा को अगर आप मजबूत करते हैं तो आपको खूबसूरत जीवन साथी मिल सकता है या मिल सकती है। क्यू एच वाई यानी कि वाई नाम के लड़के या लड़की से शादी होने की संभावना अधिक रहती है। कुंभ राशि और मीन राशि से अगर विवाह होता है यानी कि एस जी नाम के लड़के लड़की से आप विवाह करते हैं, या लड़की है तो लड़के से या लड़की लड़के हैं तो लड़की से विवाह करते हैं, तो यह आपके वैवाहिक जीवन के लिए शुभ रहने वाला है। अगली राशि मीन राशि है, तो मीन राशि के जातकों के शादी के योग भी बन रहे हैं क्योंकि इनके राशि स्वामी गुरु हैं और आराध्य देव भगवान विष्णु हैं। इसके चलते गुरु के मजबूत रहने के चलते और भगवान विष्णु की विशेष कृपा के रहने के चलते गुरु की दृष्टि हमेशा इनकी कुंडली के सप्तम भाव पर बनी रहती है। इसके लिए इक्कीस वर्ष से इनके शादी के योग बनने लगते हैं। जनवरी महीने में शादी के प्रबल योग हैं। शीघ्र विवाह के लिए विष्णु जी की पूजा अर्चना करना आपके लिए विशेष फलदायी होगा। एस जी वी नाम से यानी कि कुंभ राशि के लड़के लड़कियों से शादी करना आपके लिए बेहतर होगा।
mesh rashi के जातकों से अगर आप विवाह करते हैं तो वैवाहिक जीवन आपका बेहद ही सुदृढ़ गुजरेगा। दोस्तों, इस वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष पंचांग मान्यता और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज आपको सूचना पहुंचाना, आपसे सूचना हेतु ही लें। इसके अतिरिक्त अगर आप इनको मानते हैं, अपनाते अथवा उपयोग करते हैं तो आप इसके स्वयं जिम्मेवार हैं। आप चाहे तो Kp ki Vani से संपर्क कर सकते हैं अथवा आप अपने नजदीक एक प्रकार पंडित अथवा ज्योतिष से सलाह लेकर अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। कुंडली में ग्रह दशा के अनुसार से इसमें मामूली बदलाव हो सकता है। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे, आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहें। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय से धन्यवाद करता हूं। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूं कि जल्द एक नए वीडियो और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर रहूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाजत दे। आप जहां रहे मस्त रहे, स्वस्थ रहे, माता रानी कृपा बनी रहे। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहेगुरु।